हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं एक इंडिया के बहुत ही बड़े डेवलपमेंट के बारे में, जो कि है बेसिकली cancer से रिलेटेड। तो देखने को क्या मिल रहा है आपका कि करीब हर साल 20 मिलियन लोगों को cancer देखने को मिलता है, जो कि न्यू केसेस हमें देखने को मिलते हैं, और करीब पूरे 9.7 से 9.8 मिलियन के समथिंग हमें डेथ देखने को मिलती है पर ईयर वर्ल्ड वाइड। तो cancer एक बहुत बड़ी मेजर इशू देखने को मिल रही है, और करीब आगे के जो ईयर्स हैं, अगर हम आगे फ्यूचर की बात करें तो वहाँ पे और ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, क्योंकि 2040 तक आते आते करीब हमें 29.9 मिलियन केसेस देखने को मिलेंगे वर्ल्ड वाइड। और अगर हम इसमें इंडिया का रोल देखें तो इंडिया में भी करीब आपको 14.1 लाख समथिंग केसेस देखने को मिल रहे हैं cancer के, जो कि बहुत बड़ा एक लार्ज स्केल में आपको देखने को मिलता है। तो हमें क्या करना है कि cancer का ट्रीटमेंट तैयार करना है, और ट्रीटमेंट तैयार करने के पास लिए आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट चाहिए। तो इन्फॉर्मेशन में अगर हम बेसिकली बात करें कि आपका पेशेंट का क्या डाटा रहता है, किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है, क्या क्या one of the major causes हो सकते हैं। जब हम कॉजेज़ की बात करते हैं तो यहाँ पे ऐसा ही नहीं होता कि सारा एनवायरनमेंट के कारण ही दिक्कत आएगी या जो फूड कंज्यूम कर रहे हैं उसी के कारण आपको दिक्कत देखने को मिलेगी, बट कुछ जेनेटिक तौर पे या जो आनुवंशिक मैटर होते हैं उनके कारण भी आपको यहाँ पे प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो हमें जीनोमिक इन्फॉर्मेशन के बारे में भी अच्छे से पता होना चाहिए, और इसी क्षेत्र में एक बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट इंडिया ने हासिल किया है। तो क्या होता है कि 2020-21 के टाइम पे एक आपका प्रोग्राम इनिशिएट किया जाता है, जो कि बेसिकली था आपका Indian cancer genome atlas project या प्रोग्राम के बेसिस पे। तो ये 2020-21 में स्टार्ट होता है और अभी 2024 के टाइम पे इसको फाइनली आपका जो रिजल्ट है उसको एक तरीके से इसके पोर्टल पे पब्लिश किया जाता है, जो कि है आपका इंडियन Cancer Genome Atlas. तो भारत ने अपना इंडियन Cancer Genome Atlas तैयार कर लिया है, जिसमें करीब 50 जो cancer पेशेंट्स हैं उनके डाटा को यहाँ पे एक तरीके से पब्लिश किया गया है। उनका क्या डाटा रहने वाला है, किस तरीके से उनकी जीनोमिक प्रोफाइल है, किस तरीके से डीएनए का जो डाटा है, किस तरीके से उनका सीक्वेंसिंग डाटा है, जो आपका इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे आरएनए डाटा हुआ या फिर आपका प्रोटीन प्रोफाइल वगैरह, तो एक तरीके से मल्टी ओमिक्स अप्रोच अपनाया गया है, जिसमें कि सारी जो इन्फॉर्मेशन हैं डीएनए लेवल पे, आरएनए लेवल के, प्रोटीन लेवल पे, वो हमें देखने को मिल रही है। अब अगर हम बात करें पूरे भारत की पॉपुलेशन, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, करीब 140-45 करोड़ पॉपुलेशन हम कर चुके हैं। तो इतने पॉपुलेशन में से 50 cancer पेशेंट का बस अभी डाटा देखने को मिल रहा है। तो इस पर्टिकुलर जो फाउंडेशन है इसका आगे का टारगेट है कि वो 500 इंडिविजुअल्स तक पहुंचे और डाटा को और अच्छे से वो कर सके, जिससे बेसिस पे हम क्या कर सके, प्रिसाइज मेडिसिन एक टर्म होती है आपका कि कोई पर्टिकुलर अगर लोकेलिटीज़ की बात करें, जैसे कि कोई मेडिसिन cancer की अगर डेवलप हो रही है आपकी यूएसए में, तो उसका बेसिस जो देखने को मिलेगा वो वहाँ की पॉपुलेशन पे रिसर्च करके बेसिकली बनाई होगी, किस तरीके से इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो क्या होता है, पॉपुलेशन टू पॉपुलेशन भी जेनेटिक फैक्टर्स वेरी करते हैं, जिसके कारण हमें जो इनहेरिटेंस पैटर्न है उसमें चेंजेस देखने को मिलता है। तो इसी तरीके से हमें भी क्या करना है, प्रिसाइज मेडिसिन डेवलप करना है, जिससे कि हम और बहुत ज़्यादा फोकस्ड मेडिसिनल डेवलपमेंट इंडिया में कर सकें। तो ये अगर बात करें, ये जो पूरा पूरा प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, तो ये एक ऐसा ही प्रोजेक्ट यूएस में देखने को मिलता है, जो कि आपका टीसीजीए। तो टीसीजीए प्रोजेक्ट की जब हम बात करते हैं तो वो कितना लार्ज स्केल पे आप उसको इसी से पता लगा सकते हैं कि वहाँ पे करीब 2000 से ज़्यादा जो करीब 20,000 cancer पेशेंट्स हैं आपके, उनके cancer डाटा का जीनोम सीक्वेंसिंग जो डाटा सेट्स है वो अवेलेबल है और उससे बेसिस पे उन्होंने जो डिफरेंट टेक्निक्स डेवलप की हैं या वहाँ से जो मेडिसिनल डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं वो एक बहुत एडवांस लेवल में आपको देखने को मिलते हैं। तो उसी तरीके से इंडिया ने भी अपना कैंसर रिपोजिटरी तैयार की है और ये एक तरीके से हम बात करें तो फर्स्ट कॉम्प्रिहेंसिव जीनोमिक रिपोजिटरी हमें देखने को मिल रही है जो कि भारत ने डेवलप की है इंडिया में। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है क्योंकि हम जब स्टार्टिंग करते हैं तो बहुत बेसिक पोर्शन से स्टार्टिंग करते हैं। तो ये एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि माइलस्टोन अचीवमेंट है हमारे कैंसर जो रिसर्च कर रहे हैं जितने भी लोग हैं उस पर्टिकुलर क्षेत्र में। तो आगे चल के ये बहुत ज़्यादा आगे एक हमारे लिए एडवांटेज दे सकती है और सरकार को भी कैंसर के क्षेत्र में जो रिसर्च है उस पर वो और ज़्यादा फोकस कर सकती है, जिसके कारण के जो डेथ ज़्यादा देखने को मिल रही है, क्या क्या कॉजेज़ हैं या हमें कौन कौन सी मेडिसिनल डेवलपमेंट की रिक्वायरमेंट है वो और अच्छे लेवल पे की जा सके। तो आपको ये किस तरीके की इन्फॉर्मेशन लगी, अगर अपने जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करें जो कि बेसिकली रिसर्च से इन्वॉल्व हैं, तो उनको भी ये जानकारी मिल सके। Thank you so much.